Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज की वीडियो का टॉपिक है check this thing before sending in review. Yes दोस्तों, अगर आपके भी चैनल पे 1K subscriber and 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होने वाला है तो चैनल को रिव्यू में भेजने से पहले ये जो पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, इसको अच्छे से देख लेना। ये सारे पॉइंट्स आप समझ लेना कि आपका जो चैनल है ये सारे पॉइंट्स को क्लियर सेटिस्फाई करता है कि नहीं। अगर नहीं तो पहले ये पॉइंट्स क्लियर कर लो, तभी आप चैनल को रिव्यू में भेजना, वरना आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज नहीं होगा। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो का एंड तक देखना। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let's get started. तो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट, अगर आपके चैनल पे 1K subscriber and 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट हो गया तो अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपके चैनल पे कोई रीयूज कंटेंट तो नहीं है। यस दोस्तों, रीयूज कंटेंट वो मतलब कि आप किसी के भी कंटेंट को फिर से यूज़ तो नहीं किया हो, क्योंकि दोस्तों रीयूज कंटेंट हमारे YouTube community guideline के अगेंस्ट वर्क करता है। तो दोस्तों अगर आपके चैनल पे कोई भी रीयूज कंटेंट होगा तो आपका जो चैनल है वो रिव्यू पे तो जाएगा बट वहाँ पे मोनेटाइज होके नहीं आएगा। तो दोस्तों अगर आपके भी चैनल पे कोई ऐसा वीडियो है जिसमें आपने रीयूज कंटेंट यूज़ किया है तो प्लीज़ वो वीडियो को डिलीट कर देना, तभी चैनल को रिव्यू में भेजना, वरना आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज नहीं होगा। एंड दोस्तों जो सेकंड पॉइंट है वो है रिपीटेटिव कंटेंट। यस दोस्तों, reuse content and repetitive content में डिफरेंस ये है कि रीयूज कंटेंट ये होता है जो youtube प्लेटफॉर्म पे जो वीडियोस पड़ी रहती हैं एंड उस वीडियो को आप दोबारा यूज़ करते हो तो वो रीयूज होती है। एंड दोस्तों अपनी ही वीडियो को फिर से यूज़ करने को रिपीटेटिव कंटेंट कहते हैं। दोस्तों रीयूज्ड कंटेंट में हम अपनी वीडियो यूज़ करेंगे तब भी ये रीयूज्ड कंटेंट के अंडर आएगी, बट रेपिटेटिव कंटेंट वो होता है जो हम अपने ही वीडियोस को फिर से यूज़ करते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि हमारा जो आउट्रो एंड इंट्रो होता है वो रिपीटेटिव कंटेंट में नहीं आता है। अगर आप एक ही आउट्रो या इंट्रो लगाते हो अपने चैनल के वीडियोज़ में तो वो आप बड़े आराम से लगा सकते हो, बट दोस्तों जो बल्क ऑफ ड्यूरेशन का वीडियो होगा, जो पूरा रेस्ट ऑफ वीडियो होगा, वहाँ पे आपका कंटेंट चेंज होना चाहिए। मतलब कि आप अपने इंट्रो या आउट्रो को सेम रख सकते हो, उस पर रिपीटेटिव कंटेंट का कोई भी इशू नहीं है। बट अगर आपका जो बीच का पूरा मेन ड्यूरेशन का वीडियो है वो अगर सिमिलर होगा तो इसको रिपीटेटिव कंटेंट माना जाएगा। तो दोस्तों ऐसा अगर आप करते हो तो प्लीज़ ये मत करना, क्योंकि आपका चैनल फिर मोनेटाइज नहीं होगा। एंड दोस्तों जो थर्ड पॉइंट है वो है थीम ऑफ चैनल। यस दोस्तों, अगर आपका चैनल मोनेटाइज करना है आपको तो पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या आपके चैनल पे कोई थीम है। अगर नहीं है तो आप ऐसे वीडियो बनाओ, एक डायरेक्शन दो अपने चैनल को जिससे आप अपने चैनल को एक कैटेगरी दे पाओ, एक थीम दे पाओ कि हाँ मेरा चैनल टेक्निकल है या मेरा चैनल कुकिंग से रिलेटेड है या मेरा कॉमेडी चैनल है या मेरा एजुकेशनल चैनल है। एक थीम होनी चाहिए, एक डायरेक्शन मिलना चाहिए आपके चैनल को। एंड दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट है वो ये है कि क्या आपके चैनल पे कोई स्ट्राइक तो नहीं है। अगर आपके चैनल पे स्ट्राइक है तो अगर आप अपने चैनल को रिव्यू में भेजोगे तो क्या आपका चैनल मोनेटाइज होगा कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके चैनल पे कोई भी स्ट्राइक है तो यहाँ पे 50-50 चांसेस होता है कि आपका चैनल मोनेटाइज भी हो सकता है एंड अगर कोई स्ट्राइक होगी तो क्या पता आपका चैनल मोनेटाइज नहीं भी होगा। तो यहाँ पे मैं आपको सिंपल सी एक एडवाइस दूंगा कि आपके चैनल पे 1K subscriber and 4000 घंटे का वॉच टाइम तो कंप्लीट ही हो गया है, तो आप थोड़ा सा वेट कर लो, आपका जो चैनल है वहाँ से जब वो स्ट्राइक रिमूव हो जाएगी उसके बाद अपने चैनल को रिव्यू में भेजना। एंड दोस्तों जो फिफ्थ पॉइंट है वो ये है कि आपका चैनल में जो वॉच टाइम कंप्लीट हुआ है वो दोस्तों जो वॉच टाइम है वो पूरा पूरा पब्लिक वॉच टाइम होना चाहिए, मतलब जो हमारा जेन्युइन पब्लिक वॉच टाइम होता है वही होना चाहिए, तभी youtube का जो वो रिव्यूअर होगा उसको सही मानेगा। मतलब कि जो आपका वॉच टाइम होगा वो पब्लिक वॉच टाइम होना चाहिए, तभी वो 4000 घंटा कैलकुलेट होगा। एंड दोस्तों जो सिक्स्थ पॉइंट है youtube का वो ये है मिसलीडिंग मेटा डेटा। यस दोस्तों, लोग करते क्या हैं, जो हमारा टैग्स होता है दोस्तों तो वो टैग्स में कुछ भी डाल देते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर आप भी अपने टैग्स में कुछ भी उठा के डालते हो या किसी भी बड़े यूट्यूबर का नाम या अपने वीडियो कंटेंट से कुछ भी अलग अपोजिट डालते हो तो इसको मिसलीडिंग मेटा डेटा कहते हैं। तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अगर आपकी किसी भी वीडियो पे ऐसा मिसलीडिंग मेटा डेटा होगा तो जो रिव्यूअर होगा वो आपके चैनल को मोनेटाइज नहीं करेगा। एंड दोस्तों ये चीज़ मैंने आपको मेरे मोनेटाइजेशन पॉलिसी 2020 वाले वीडियो में भी बताई थी। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका आपको आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लेना, क्योंकि वो वीडियो भी आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको बताया है जो चेंज हुए हैं मोनेटाइजेशन को लेके कि अब सिर्फ 1K subscriber and 4000 घंटे के वॉच टाइम से ही काम नहीं बनेगा, आपको और भी कुछ चीज़ें चाहिए, तो वो वीडियो ज़रूर देख लेना, वो वीडियो भी आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों जो सेवन्थ पॉइंट है वो उन लोगों के लिए जो फेस कैम वीडियो नहीं बनाते हैं। अगर आपके चैनल पे आप फेस कैम वीडियो नहीं बनाते हो, मतलब कि फेस, जैसे अभी आप देख सकते हो जो मेरी वीडियो बनी वो फेस कैम वीडियो, अगर आप ऐसी वीडियो नहीं बनाते हो, किसी बुक का विजुअल दिखा के या कुछ और विजुअल दिखा के अपने youtube में वीडियोस डालते हो, तो क्या वैसे चैनल मोनेटाइज होंगे कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे youtube ने ऐसा तो कुछ नहीं कहा है, बट मैं आपको एक पर्सनल एडवाइस दूंगा, जब आप अपना channel review में भेजना तो रिव्यू में भेजने से पहले 2-3 वीडियो फेस कैम डाल दो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको वो वाली वीडियो में बताया, मोनेटाइजेशन पॉलिसी 2020 वाली वीडियो में बताया है कि रिव्यूअर आपके स्टार्टिंग के जो एक हफ्ते की वीडियो में होते हैं वो भी चेक करेगा, तो उस रिव्यूअर को आपको स्टार्टिंग में फेस कैम वीडियो मिलेगा तो आपका चैनल बहुत ही ईजिली मोनेटाइज हो पाएगा। एंड दोस्तों जो एट्थ पॉइंट है वो ये है कि आपका जो कंटेंट है, आप जो youtube पे वीडियो डाल रहे हो वो एडवर्टाइजर फ्रेंडली होनी चाहिए। यस दोस्तों, एडवर्टाइजर फ्रेंडली वो मतलब कि जिसमें ग्रीन डॉलर हो, अगर येलो डॉलर हुआ तो वो जो वीडियो होती है वो एडवर्टाइजर फ्रेंडली नहीं होती है। तो दोस्तों आपके youtube में जो भी आप कंटेंट डाल रहे हो वो एडवर्टाइजर फ्रेंडली होना चाहिए, मतलब उसमें youtube से रिलेटेड या कुछ एजुकेशनल या ऐसा होना चाहिए जिससे किसी को इन्फॉर्मेशन मिले, कुछ इंफॉर्मेटिव कंटेंट होना चाहिए आपका, जिससे कि कोई आपका कंटेंट यूज़ कर पाए, जिससे किसी को नॉलेज मिले। कोई भी फालतू कंटेंट नहीं होना चाहिए आपका, या आप अपने ही किसी बिजनेस का या कंपनी का प्रमोशन करते हो अपने youtube video में डाल डाल के, तो ऐसे चैनल मोनेटाइज नहीं होंगे। तो आप ये मेक श्योर करो कि आपका जो कंटेंट है वो एडवर्टाइजर फ्रेंडली हो। एंड दोस्तों जो नाइन्थ पॉइंट है वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों ये जो नाइन्थ पॉइंट है ये है मोस्ट पॉपुलर वीडियो। यस दोस्तों, जो आपके चैनल पे मोस्ट पॉपुलर वीडियो होता है, जिस पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए होते हैं आपके पूरे चैनल पे, तो वहाँ पे दोस्तों वो वीडियो को आपको बहुत ही केयरफुली होकर चेक करना है, क्या टैग्स आपने उसमें यूज़ किए हैं, क्या डिस्क्रिप्शन, क्या टाइटल लगाया है, कौन सी बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ हुई है, कोई आपने किसी की इमेज तो नहीं कॉपी की, ये सारी चीज़ें आपको चेक करनी है। तो दोस्तों वो वीडियो आप बहुत ही केयरफुली होकर देखना, क्योंकि एक वीडियो के कारण आपकी पूरी मेहनत बर्बाद नहीं होनी चाहिए। अक्सर मैंने लोगों को देखा है, करते क्या है कि किसी की भी कंटेंट को यूज़ करते हैं, रीयूज़ कंटेंट करते हैं, रिपीटेटिव कंटेंट करते हैं, ये सारे ही गलती करते हैं एंड उस वीडियोस पे बहुत अच्छे व्यूज़ आ जाते हैं, तो सिर्फ उनको व्यूज़ देख के अच्छा लगता है एंड वो वीडियो डिलीट नहीं करते हैं एंड चैनल को रिव्यू में भेज देते हैं एंड सिर्फ एक गलती के कारण उनकी पूरी मेहनत बर्बाद हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपके चैनल पर भी कोई एक ऐसी वीडियो है जिसमें आपने रीयूज़ कंटेंट किया है या कोई भी मिसलीडिंग मेटा डेटा किया है या ऐसा कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट की है उस वीडियो में या टैग्स गलत लगाए हैं, तो उस वीडियो को डिलीट करके ही चैनल को रिव्यू में भेजना, वरना आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये कुछ 9 पॉइंट्स मैंने आपको बताए जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे आप सभी लोगों के लिए। तो दोस्तों ये 9 पॉइंट जरूर चेक कर लेना अपने चैनल पे, क्योंकि दोस्तों ये जो 9 पॉइंट मैंने बताया ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड प्लीज़ इसमें से कुछ भी अगर मैच नहीं करता, ये 9 पॉइंट से कोई भी पॉइंट अगर आपके चैनल से सेटिस्फाई नहीं करता है तो प्लीज़ उसको पहले सेटिस्फाई करो। मतलब कि कुछ भी अगर गलत है आपके चैनल पे तो उसको क्लियर करो, तभी चैनल को रिव्यू में भेजो। क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपकी ये जो पूरी मेहनत है 1K subscriber की एंड 4000 घंटे की पूरी बर्बाद हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों अगर channel review पे गया एंड मोनेटाइज होकर नहीं आया तो आपको फिर से अपील करना पड़ता है और उसमें फिर से टाइम लगता है। तो एंड दोस्तों अगर दोबारा अपील करने पर भी आपका चैनल मोनेटाइज ना हो तो फिर वो एक तरह से परमानेंटली डिसेबल होता है, फिर उसके बाद मोनेटाइज नहीं होता है। तो ये सब प्रॉब्लम ना क्रिएट हो आपके चैनल पे। तो दोस्तों ये सारे पॉइंट आप चेक कर लेना। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो यूजफुल लगा होगा। और वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे एंड यूजफुल वीडियो अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.